नमस्कार दोस्तों, DD React पर एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो आज जो वीडियो मैं दिखाने वाला हूं वो वीडियो है सना अमजद का, Srinagar smart city project, India's development in Kashmir. तो जाहिर सी बात है कि भाई जो स्मार्ट सिटी प्रोजेक्ट चल रहा है और वो जो अब नतीजे दिखने शुरू हैं, जो पिछले दो तीन सालों में जो काम हुए हैं, उसके बाद से पाकिस्तान के लोग क्या कहेंगे? मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान के लोग कुछ अच्छा कहेंगे या उनकी उनकी सोच में कुछ बदलाव आया होगा। Let's see, देखते हैं।
जम्मू कश्मीर श्रीनगर में स्मार्ट सिटी मिशन बड़ी तेज़ी के साथ जारी है। इंडियन सरकार की जानिब से 120 मिलियन डॉलर की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की जा रही है, क्या कहेंगे आप?
अच्छा अच्छा कर रहे हैं हम अपनी आवाम के लिए, हमें भी करना चाहिए, हमारी गवर्नमेंट को भी चाहिए कि कोई इस तरह से इनिशिएटिव लें, हमारे पास भी ऐसे पॉइंट्स हों, बाहर से लोग आएँ जिसे देखने के लिए।
सर कहा
मुझे बड़ी हैरानी हुई, उन्होंने कहा कि अपनी अपने लोगों के लिए, वो मान गए कि भाई जम्मू कश्मीर जो है वो इंडिया का है। चलिए, thank you brother, मुझे आप थोड़ा लग रहा है कि फॉरेन रिटर्न लग रहे हैं आप, ओरिजिनल मतलब ओरिजिनल क्या कैसे कहूँ मैं इसको, मतलब पाकिस्तानी बेस नहीं लग रहा है आपका, आपका लग रहा है कि आप पैदा होते हुए होंगे, आप बाहर ही रह रहे हैं तो बाहर के माहौल से आपको पता चल गया होगा मे बी। अब देखिए आगे पता नहीं क्या बातें कर लें आप, I don't know.
जा रहा है कि इससे जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, रोड्स बनेंगी, टूरिज़्म में इजाफा होगा, लोगों को रोज़गार के मौके मिलेंगे और जो है इससे जम्मू कश्मीर की खूबसूरती भी मज़ीद बढ़ेगी।
बेशक ऐसा ही है। अब आप हमारा आज़ाद कश्मीर देखें, ताऊबट देखें, वहाँ पे अगर हमने कुछ बनाया हो, आपका अगर विज़िट हुआ हो, the end is ताऊबट, बहुत ही अच्छे खूबसूरत पैनोरामाज हैं, जगह हमारे पास है, वहाँ पे हम कुछ भी बना सकते हैं। अब लोग इतना ट्रैवल करके जाते हैं, आगे जाके उन्हें कुछ ऐसा मिले जो उसको पे जो कर रहे हैं उसका वर्थ हो ना, तो लोग जाएंगे, हमें भी यहाँ पे मिलेगा। अब जैसे हमारा ये वो सी पैक बना है, सारी रोड्स बनी हैं, अब कश्मीर बॉर्डर तक आप जाते हैं, वो चाइना बॉर्डर तक, तो बड़े अच्छे रोड्स हैं, फतेहाबाद झील आती है दरमियान में, वो टनल्स आते हैं, ऐसे और जगह पे बने, मैं तो कहता हूँ अच्छी बात है।
सर क्या वजह, अगर हम बात करें इंडिया की तो इंडिया जम्मू कश्मीर में बहुत सारी डेवलपमेंट कर रहा है। दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज जो है वो जम्मू कश्मीर में है, वहाँ पे फाइव जी आ चुका है, वहाँ पे एजुकेशन सिस्टम बहुत अच्छा है, वहाँ पे बिजली सस्ती है, लेकिन हम यहाँ आज़ाद कश्मीर में क्या कर रहे हैं, क्या डेवलपमेंट कर रहे हैं?
हम इवन पाकिस्तान की बात करें तो उनसे बहुत पीछे हैं, लिटरेसी रेट हमारा कम है, एनवायरनमेंट जो बेसिक नीड्स हैं हमारी, रोटी कपड़ा मकान, उसके लिए लोग जो हैं फाइट कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं। इस वक्त जो वाइट कॉलर जॉब भी कर रहा है वो भी एक लेबर की ज़िंदगी जी रहा है, सुबह को दिहाड़ी लगाता है, रात को खाता है, सैलरी आ जाती है महीने की, लेकिन वो मंथ एंड पे जाके उसकी ख़त्म हुई होती है। उन्होंने अपने आप को बहुत ज़्यादा ग्रूम अप किया है। अब आप कुछ साल पहले चले जाएँ तो उनकी करेंसी हमसे कम थी, उनके पास मौके हमसे कम थे, हम पीछे आ गए हैं, वो हमसे बहुत आगे चले गए।
लेकिन सर हम हमेशा यही कहते हैं कि इंडिया जो है वो कश्मीर में बहुत ज़्यादा जुल्म कर रहा है, वहाँ पे जेल के मनाजिर है, लेकिन जितनी भी वीडियो सामने आई उसमें तो हमें एक नॉर्मल ज़िंदगी गुजारते हुए लोग नज़र आए, वहाँ पे हमेशा डेवलपमेंट देखने को नज़र आई है।
ये अब देखें हमारे इधर माफियाज बहुत ज़्यादा हैं, जिन्होंने अपनी रोटी रोज़ी बनानी होती है, वो इस तरह लड़ाते हैं या लड़ाई का एक क्रिएट करते हैं कि यार वहाँ पे बड़ा जुल्म हो रहा है, सैम्पथीज हासिल करते हैं, अपनी आप को शो करते हैं कि जी हमने ये किया, हमने ये किया, हालांकि ऐसा कुछ भी नहीं है। मेरी काफ़ी दफ़ा इंडियन से बात होती रहती है, चैट वगैरह, मतलब उनको दिल में कोई नहीं है इतना पाकिस्तान के ख़िलाफ़, ना हमारे ख़िलाफ़ है, हमारे दिलों में उनके लिए। जस्ट क्रिएट किया जा रहा है ताकि लोगों की रोज़ी रोटियाँ चलती रहें।
सर इंडिया जिस तरह जम्मू कश्मीर में डेवलपमेंट कर रहा है, आपको लगता है कि वहाँ पे वो सब कुछ हो रहा है जो हमें दिखाया जाता है टीवी चैनल्स के थ्रू?
सेवेंटी परसेंट भी हो जाए, फिफ्टी परसेंट भी हो जाए तो भी हमसे बहुत बेहतर है वो।
ठीक है, कह रहे हैं आप।
हंड्रेड परसेंट ना सही, फिफ्टी परसेंट भी रिजल्ट अगर उसका आ जाता है तो गुड इनफ, बहुत अच्छी बात है ये तो।
आप खुश हैं जम्मू कश्मीर में होने वाली डेवलपमेंट को देखकर?
देखो इंसानों के लिए हो रहा है ना, हम क्या अंदर हसरत थोड़ी रखेंगे, जिसके लिए भी हो रहा है बच्चा अच्छा है। हम तो मैच देखेंगे, अगर इंडियन प्लेयर भी सिक्सर लगाएगा तो हम क्लैप करेंगे। इसमें
लेकिन सर हम कहते हैं कि हमने जम्मू कश्मीर को आज़ाद करवाना है। सवाल मेरा ये है कि हमने जम्मू कश्मीर को आज़ाद करवा के क्या कर लेना है?
दिस इज़ स्लोगन जो हमारे पास है, हम उसे नहीं संभाल पा रहे, तो उसको आज़ाद करा के बांग्लादेश नहीं हमारे से संभाला गया जो हमारे पास था, तो आज उसको आज़ाद करा के हमने क्या कर लेना है। मैं तुम्हें उसको एक अलग रियासत भी बना दें तो मैं कहता हूँ ठीक है, हर एक को हक होना चाहिए ना। अब वो देखो जब से मैंने होश संभाला है वो फाइटिंग ही फाइटिंग चल रही है, बेसिकली कुछ है या नहीं है कोई इतना नहीं पता, लेकिन क्रिएट किया हुआ है कि जैसे उनको एक दुश्मन साबित किया हुआ है। हम नेबर हैं, हमसाये के हकूक़ रखो, उनको अपनी ज़िंदगी जीने दो, आप अपनी ज़िंदगी जियो।
आपका नाम?
रिजवान अली।
जुल्फ़िकार अली।
चलिए मैं ये कहूँगा कि बड़ी साफ सुथरी सुलझी बातें मैंने पहली बार जम्मू कश्मीर को लेकर किसी पाकिस्तानी के मुंह से सुनी। उनको बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता, उनको चिंता है कि उनके अपने यहाँ क्या हो रहा है। उनको चिंता इस बात की है कि छोड़ो जम्मू कश्मीर भाई, अपने यहाँ तो देखो, अपने यहाँ रो, रोटी कपड़ा मकान मिल रहा है क्या। और उन्होंने जम्मू कश्मीर का पॉजिटिव साइड देखा। आप समझ रहे हैं, सना ने कहा भी कि वहाँ जुल्म होता है, ये होता है, वो होता है। बोले कि भाई सब हमें दिखाया जाता है, बताया जाता है, ऐसा कुछ है नहीं। उन्होंने बताया कि कई इंडियन से बात हुई, ऐसा कुछ है नहीं। मैं भी यही कहता हूं कि भाई आप लोग, मैं कह रहा हूं ना, संचार क्रांति है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का जमाना है, इंटरनेट है। आप देखो कश्मीर से लाखों वीडियोस हैं और उनको देखिए, समझिए कि जम्मू कश्मीर में क्या हो रहा है। व्लॉगर्स जाते हैं, आम आदमी चला जाता है, बहुत सारे लोग जाते हैं, विदेशों से लोग आते हैं। अरे कोई तो एक बताएगा, सच बताएगा, दिखाएगा। अब ढूंढने पर तो भाई आप सोने में भी कमी निकाल सकते हो कि देखो देखो यहाँ पे धब्बा है, चांद में भी धब्बा नजर आ जाता है। तो मैं वही कहता हूं कि सौ में से निन्यानवे अच्छाइयां आप लोगों को नजर नहीं आती, एक बुराई कोई दिख गई पीछे पड़ जाएंगे, आज जी सब तबाह, जुल्म हो रहा है जी, जुल्म हो रहा है। समझिए मैं क्या कह रहा हूं। अब आप लोगों का ये प्रोपेगेंडा नहीं चल रहा है, उसका सॉफ्टवेयर आउटडेटेड हो गया, नया सॉफ्टवेयर आ गया है और वो बहुत एडवांस है, वो चीजों को क्लियरिटी से दिखा देता है, वो प्रोपेगेंडा तोड़ देता है।
तो बदलिए अपने आप को, विचार बदलिए, तो आपकी निगेटिविटी भी दूर होगी और कुछ भला हो जाएगा आपका भी और आपके पाकिस्तान का भी।
कार अली।
सर, इंडिया जो है वो जम्मू कश्मीर श्रीनगर में स्मार्ट सिटी मिशन जो है बड़ी तेज़ी के साथ कर रहा है। वहाँ पर 120 मिलियन डॉलर की बड़ी इन्वेस्टमेंट की जा रही है इंडियन सरकार की जानिब से। क्या कहेंगे आप?
देखिए, वो उसके कंट्रोल में है तो ज़ाहिर है वो वही वहाँ पे डेवलपमेंट करेगा। अभी हमारे कंट्रोल में आज़ाद जम्मू कश्मीर है तो वहाँ पे हमारी भी डेवलपमेंट काफ़ी है वैसे तो।
हम्म। क्या डेवलपमेंट है?
वहाँ पे इंडस्ट्रियल जोन बनाए हुए हैं गवर्नमेंट ने।
अच्छा, उससे किसी को फ़ायदा हो रहा है?
ज़ाहिर है उससे फ़ायदा जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ होती है वहाँ पे रोज़गार होता है, ठीक है।
ठीक है।
यहाँ से पाकिस्तान से लोग उधर काफ़ी जाके जॉब्स करते हैं, फैक्ट्रीज़ में काफ़ी फैक्ट्रीज़ हैं, तो फ़ायदा तो है, सबको है।
हम्म। सर, मुझे जहाँ तक लगता है कुछ थोड़े दिनों पहले की बात है, हमारे कुछ जर्नलिस्ट, कुछ यूट्यूबर कश्मीर विज़िट करके आए हैं, वो तो कह रहे हैं कि वहाँ पे लोग जो हैं रोज़गार के लिए रो रहे हैं, वहाँ पे रोज़गार के मौके नहीं दिए जा रहे, और आप कह रहे हैं कि वहाँ पे इंडस्ट्रीज़ लगाई जा रही हैं और लोगों के लिए रोज़गार फराहम की जा रही है। पाकिस्तान में लगी लगाई इंडस्ट्रीज़ बंद हो गई हैं।
हाँ, ये बात आपकी ठीक है, लेकिन आपको ये नहीं पता वो उनकी गवर्नमेंट पाकिस्तान से हट के है, आज़ाद जम्मू कश्मीर की अपनी गवर्नमेंट है, लेकिन एम्प्लॉयमेंट जो है वो यहाँ से उधर जाती है, यहाँ से लोग उधर जाके जॉब करते हैं, लेबर भी, लेबर भी, स्टाफ भी।
अच्छा, ठीक है। अच्छा
और
क्यों भाई, तो वहां के जो जम्मू कश्मीर के लोग हैं उनको नौकरियां क्यों नहीं मिल रही? और आपने कहा कि सरकार अलग है, तो भैया सरकार क्या कर लेगी वहां पे जब आप पैसे ही नहीं दोगे? खजाने पर तो आपका पाकिस्तान का कब्जा है, बजट उसका पाकिस्तान से जाता है, उसकी कमाई का सारा पैसा पाकिस्तान में आता है, वहां पर जो रिसोर्सेज है उसका सारा इस्तेमाल पाकिस्तान करता है, वहां के लोग तो नहीं करते, वहां के लोगों के पास तो हक नहीं है। और अगर वहां पे फैक्ट्रीज हैं तो भाई यहां से लोग क्यों जा रहे हैं, वहां के लोग क्यों नहीं काम कर रहे?
वहाँ पे कुछ एरिया ऐसे हैं जहाँ पे एक्सेस नहीं है, फैक्ट्रीज़ नहीं है जहाँ पे बिल्कुल, लेकिन वो लोग अपनी मर्ज़ी से वहाँ पे रह रहे हैं, जहाँ पे रहाइश भी नहीं।
अच्छा, इंडिया जिस तरह डेवलपमेंट कर रहा है जम्मू कश्मीर में, क्या उस तरह की डेवलपमेंट हम आज़ाद कश्मीर में कर रहे हैं? मतलब जिस तरह इंडिया ने वहाँ पे 5G लॉन्च कर दिया हुआ है, वहाँ पे IT hubs बन रहे हैं, वहाँ पे जो है जो रियल एस्टेट आ चुकी है, वहाँ पे लोगों को जो है अच्छी जॉब अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं, मतलब जॉब मेगा फेयर्स लगाए जा रहे हैं, क्या इस तरह की कोई चीज़ आज़ाद कश्मीर में हो रही है?
नहीं, इस तरह की कोई चीज़ आज़ाद कश्मीर में नहीं हो रही, क्योंकि एक तो वहाँ पे गवर्नमेंट जो है वो उसको सोचना चाहिए, अगर वो ख़ुद नहीं कर सकती तो वो पाकिस्तान की गवर्नमेंट से इल्हाक करके कोई ऐसी चीज़ें वहाँ पे करनी चाहिए, करना चाहिए वहाँ पे भी हमें भी कुछ उनको देख।
हम्म। हम्म। सर, आप क्या कहेंगे, इंडिया जो है स्मार्ट सिटी बनाने जा रहा है जम्मू कश्मीर में और इससे जो है इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप होगा, रोड्स बनेंगी, लोगों को रोज़गार मिलेंगी और जम्मू कश्मीर की खूबसूरती में मज़ीद इजाफा होगा। क्या कहेंगे, 120 मिलियन अमरीकी डॉलर की बड़ी सरमायाकारी की जा रही है?
असल में इंडिया जो है इकोनॉमिकली स्टेबल है, तो जब तक हम स्टेबल नहीं होंगे हम इंडिया को कम्पीट नहीं कर पाएंगे।
अच्छा,
इंडिया की इकॉनमी स्टेबल है, उनकी मामला सारे समूह चल रहे हैं और हमारा आपके आपके सामने हमारे मुल्क के जो हालात हैं वो आपके सामने हैं। हम जो हर तरह से अनस्टेबल हैं, हम पॉलिटिकली अनस्टेबल हैं, हर मामला में हमारे जो मामला हैं वो हमारे अंदरूनी मामला जब तक सॉल्व नहीं होंगे तो हम आज़ाद कश्मीर पर उस हमारी नज़र फिर उस तरफ जाएगी ना। पहले हम खुद अपने आप को सीधा करें, हम स्टेबल होंगे तो ऑटोमेटिकली हम
लेकिन सर फिर हम क्यों ये बात कहते हैं कि हमने कश्मीर को बनाना है पाकिस्तान, जब हमारे पास इतने वसाइल नहीं है, इतनी अपॉर्चुनिटीज़ नहीं है, हमसे पंजाब, सिंध, बलोचिस्तान नहीं संभाला जा रहा, तो हम फिर कश्मीर के नारे क्यों लगाते हैं?
संभाला संभालना तो जा रहा है, लेकिन जब तक हम इसको सीरियस नहीं लेंगे ना उस वक्त तक ये मामला ठीक नहीं होंगे। जहाँ तक आज़ाद कश्मीर की बात है तो आज़ाद कश्मीर हमारी निस्बत स्टेबल है। वहाँ के अगर हम मामला देखें तो हमारी निस्बत वो बेहतर चल रहे हैं। वहाँ पे जो है सैर सैर सेहत के ज़्यादा मौके हैं। हम लोग अगर निकलते हैं लाहौर लाहौर के, कराची के या इस्लामाबाद के लोग निकलते हैं तो वो कश्मीर की तरफ जाते हैं ना, ना, ना कि बलूचिस्तान की तरफ जाते हैं, क्वेटा की तरफ जाते हैं। ज़्यादा हमारा रुख कश्मीर की तरफ है, तो वहाँ पे लोग थोड़ा सा स्टेबल हैं इस हवाले से, क्योंकि वहाँ पे सेहत ज़्यादा है। हम लोग अगर जाते हैं तो उनका उनके मामला चलते रहते हैं। तो जहाँ तक मकबूजा कश्मीर की बात है तो वो तो हमारा एक डिस्प्यूटेड एरिया है। अगर भारत वहाँ पे अगर कोई मामला कर रहा है, कोई हमें हमें अनस्टेबल करने के लिए वहाँ पे कुछ अप्रोच कर रहा है कोई चीज़ें, तो उसको हमें देखना चाहिए, सीरियसली देखना चाहिए। ताकि हम उनको रोक नहीं सकते, लेकिन अक़वाम मुत्तहिदा की जो करारदादें हैं वो तो हमारे आपके और हमारे सामने है ना, उसको बेस रख के तो हम कुछ ना कुछ कर सकते हैं।
क्या हम उनको रोक सकते हैं? सर जी ट्वेंटी समिट इस दफ़ा उसकी कुछ मीटिंग्स जो हैं वो जम्मू कश्मीर में करवाई जा रही हैं और बड़ी ज़ोरों शोर से उसकी तैयारियां भी हो रही हैं। जब वहाँ पे बड़ी बड़ी कंट्रीज़ आएंगी, बड़ी बड़ी इकॉनमीज़ आएंगी, तो ऑटोमेटिकली ये बात रजिस्टर हो जाएगी कि जम्मू कश्मीर जो है वो इंडिया से बिलोंग करता है।
नहीं नहीं, वो रजिस्टर तो नहीं हो जाएगी। दुनिया के सामने इसकी करारदादें दुनिया के सामने है कि ये एक जो है डिस्प्यूटेड एरिया है, पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक डिस्प्यूटेड एरिया है। अगर इंडिया करवाना चाह रहा है तो वो इसको इमेज बेहतर करने के लिए चाह रहा है कि हमने मकबूजा कश्मीर में देखे लोगों को स्टेबल किया हुआ है, आज़ाद कश्मीर के लोग हमारे मकबूजा कश्मीर के साथ बेहतर हैं, तो इसके लिए वो फ़ायदा उठाना चाह रहा होगा। और इसके
अच्छा, ये जो डेवलपमेंट इंडिया कर रहा है, जिस तरह दुनिया का सबसे बड़ा रेलवे ब्रिज जो है वो जम्मू कश्मीर में है और बहुत इस तरह की चीज़ें हैं जो जम्मू कश्मीर में डेवलप की जा रही हैं, बनाई जा रही हैं, ये डेवलपमेंट देखने के बाद आपके क्या तासुरात हैं, क्या जज्बात हैं एज अ पाकिस्तानी?
ये डेवलपमेंट देखें, अगर आप देखें तो ये मुझे जो जो, जो मेरा नज़रिया है कि ये सोशल मीडिया की हद तक है और ये सिर्फ मीडिया को दिखाने के लिए है। वहाँ पे फिज़िकली आपको कुछ इन चीज़ों का आपको नहीं मिलेगा। ये सिर्फ दुनिया की आंखों में वो जो वो है ना मट्टी डालने के लिए, झोंक डालने के लिए है कि इस तरह के मामला हो रहे हैं, अदरवाइज़ ऐसा कुछ नहीं है।
लेकिन सर सब।
<laughs> अबे वो अकल के अंधे, आंखों से भी अंधे हो गया। जम्मू कश्मीर में बहुत बड़ा अस्पताल बनाया जा रहा है जिसका नाम है एम्स। एम्स आप टाइप करेंगे ना जब, तो आपको पता चलेगा कि एम्स क्यों सबसे बड़ा अस्पताल है। All India Institute of Medical Sciences Delhi में भी है और भी कई शहरों में, और वो जम्मू कश्मीर में बनाया जा रहा है। उसकी बिल्डिंग देखोगे ना, बिल्डिंग, तो आपकी आंखें फटी की फटी रह जाएंगी। उतनी बड़ी बिल्डिंग अस्पताल की आपके लाहौर में नहीं होगी जितनी बड़ी बिल्डिंग एम्स की वहां पर बनाई जा रही है। और बहुत जल्द एम्स वहां पर फंक्शनल होने वाला है, बहुत बड़ा अस्पताल है। तो उसका फायदा कहां कहां के लोग लेंगे? जम्मू कश्मीर के लोग नहीं लेंगे। जम्मू कश्मीर में आईआईएम, गूगल पर सर्च करना भाई साहब, पढ़े लिखे लग रहे हो, कपड़े भी ठीक ठाक पहन रखे हैं आपने। आईआईएम वहां पर जम्मू में बन रहा है और वो जाके चेक करना, उसका जो कैंपस है ना, आपके बड़े से बड़ी पंजाब यूनिवर्सिटी का भी कैंपस उतना बड़ा नहीं होगा, उतना मॉडर्न नहीं होगा जितना बड़ा कैंपस और वो है। तो Indian Institute of Indian Institute of Management का फायदा किसे मिलेगा वहां पर? जम्मू कश्मीर के बच्चों को नहीं मिलेगा क्या? वहां पर आईआईटी है, आईआईटी का कैंपस देखा है आपने? उतना बड़ा कैंपस, उतनी बड़ी सुविधा, उतने बड़े पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर, पूरे पाकिस्तान में उस जैसा एक कॉलेज नहीं होगा आपका, पूरे पाकिस्तान में। NIT, National Institute of Technology, NIT का कैंपस भी वहां पर है। कैंपस नहीं मतलब एनआईटी भी है वहां पर, कैंपस मैं कह रहा हूं उसके पूरे इलाके को, एनआईटी भी है वहां पर। इसके अलावा बड़े से बड़े कॉलेज, बड़े से बड़ी यूनिवर्सिटीज वहां पर हैं। कहां बराबरी कर रहे हैं सर? और अभी हमने जो चेनाब पर रेलवे ब्रिज बनाया है, दुनिया का सबसे ऊंचा रेलवे ब्रिज है, और वो करीब करीब तैयार हो चुका। अभी उस पर एक कार्ट हमने चलाकर टेस्ट किया है, अभी एक दो महीने चार महीने और भी टेस्टिंग होनी है, उसके बाद उस पर ट्रेन चलने लगेगी। इससे व्यापार बढ़ेगा, इससे लोगों का आना जाना बढ़ेगा, कनेक्टिविटी बढ़ेगी। ये होती है डेवलपमेंट। आप करेंगे आंखों में धूल झोंक रहे हैं, अबे ये चलती हुई दिख रही हैं चीजें, उसको नकारना नहीं। हाँ, आप जैसे पाकिस्तानी उस चीज को नकार सकते हैं कि आंखों के सामने आपको दिख रहा होगी दूध में मक्खी गिरी है, लेकिन आप कहेंगे नहीं नहीं, नहीं कुछ नहीं गिरा, एकदम ठीक है, पी जा बच्चे। ये हालत है आपकी। इसीलिए आप एक्सपोज हो रहे हैं दुनिया के प्लेटफॉर्म पर, यूएन में एक्सपोज हो रहे हैं, क्योंकि बताते आप कुछ हैं, मानते आप कुछ हैं, और हो कुछ और रहा है। दुनिया कहती करे, पाकिस्तान तो कह रही थी यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं हो रहा, ये देखो जी ट्रेनें दौड़ने लगी, ये देखो जी टनल्स बन के चालू हो गए।
सब सब नजर आ रहा है ना, उसके बावजूद भी हम कहेंगे कि नहीं।
नहीं नहीं नहीं, ऐसे कुछ नहीं है। असल में पाकिस्तान को अनस्टेबल करने के लिए वो इस तरह के वो जो है करने कर रहा है, और इसके अलावा कुछ नहीं।
पाकिस्तान तो मेरा ख्याल है खुद ही अनस्टेबल है, इंडिया को करने की क्या ज़रूरत है?
पाकिस्तान अगर देखें, अगर हमारे पॉलिटिकल इश्यूज सॉल्व हो जाते हैं तो हमारे मामला सारे सीधे हैं, हम हमारी स्टेबिलिटी है, लेकिन जब तक ये पॉलिटिकली हम सीधे नहीं होंगे तो हमारे मामला कभी भी सीधे नहीं होंगे। अब दुआ करें कि हमारे पॉलिटिकल मामला जो हैं, सियासी पार्टियाँ मिल बैठ के इसको अच्छे तरीके से हैंडल करें, ताकि हमारे अपने मुल्क के मामला सीधे हों और आज़ाद कश्मीर इससे हमारे साथ अच्छे तरीके से चल सके।
आपका नाम?
यासिर।
Sir, smart city mission Jammu Kashmir Srinagar में बड़ी ज़ोरों शोर के साथ जारी है। इंडियन गवर्नमेंट की जानिब से 120 मिलियन डॉलर की बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट की गई है, क्या कहेंगे आप?
मैं इसके बारे में यही कहूँगा कि वो इंडिया है, वो अपने कौम के लिए, अपनी नेशन के लिए जो है ना वो सोच रहा है।
सर इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डेवलप हो रहा है जम्मू कश्मीर में, रोड्स बन रही हैं, लोगों को रोज़गार के मौके मिलेंगे इसके बाद और जम्मू कश्मीर की खूबसूरती में भी मज़ीद इजाफ़ा होगा। इंडिया तो बहुत डेवलपमेंट कर रहा है जम्मू कश्मीर में, हम आज़ाद कश्मीर में क्या कर रहे हैं?
हम आज़ाद कश्मीर में सिर्फ लड़ाई झगड़ा और जो है ना वो दिखा कुछ रहे हैं, कर कुछ रहे हैं, ठीक है। इसमें आर्मी भी इन्वॉल्व है, सिविलियन का इसमें कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आर्मी इसमें मेन रोल आर्मी का, ठीक है, क्योंकि आर्मी पे ही बजट लग रहा है वहाँ पे, ठीक है, उसी में ही हम फंसे हुए हैं बस।
सर हम हमेशा एक बात करते हैं कि कश्मीर बनेगा पाकिस्तान, लेकिन कश्मीर के जो लोग हैं वो वहाँ पे बहुत खुशहाल ज़िंदगी गुजारे, इवन के पंजाब से ज़्यादा डेवलपमेंट जो है जम्मू कश्मीर में हो रही है। आज़ाद कश्मीर की सूरत हाल आपने बताई कि वहाँ पे लोग जो हैं वहाँ पे उनके पास रोज़गार नहीं है, लोग आटे के हसूल के लिए जो है लड़ रहे हैं, मर रहे हैं, और हम कहते हैं कि हमने जम्मू कश्मीर को पाकिस्तान में मिलाना है, पाकिस्तान के साथ इल्हाक करवाना है।
ये सिर्फ कहने की बातें हैं सबसे पहले, ठीक है, और कहने में और करने में बड़ा फ़र्क होता है, ठीक है। अगर हम किसी भी टॉपिक को ले लें, उस पर बात तो कर सकते हैं, लेकिन उसे इम्प्लीमेंट करना ज़रा मुश्किल काम है, एटलीस्ट इतनी जल्दी नहीं हो सकता ये। और पाकिस्तानी गवर्नमेंट जितनी भी हैं, चाहे नून लीग है, चाहे पीटीआई है, चाहे जो भी है, पीपल पार्टी है, तो वो सिर्फ बात कर सकते हैं। अगर किसी के हाथ में भी होगा तो वो कहेगा कि यार जब तक मैं, मेरा जो टेन्योर है ना उसमें बस उसका जो है ना वो एक नारा बुलंद किया जाए और उस पर हम बात करते रहें करते रहें, टेन्योर ख़त्म हुआ, अल्लाह अल्लाह खैर सल्लाह।
सर अब आज़ाद कश्मीर के लोग जो एलओसी के पास रहते हैं, जब वो एक डेवलप कश्मीर को देखते हैं, जम्मू कश्मीर को देखते हैं, तो डेफिनेटली उनकी आंखों में एक हसरत नज़र आती है कि हमें भी सब्सिडी मिले, हमें भी यहाँ पे जो है रोज़गार मिले, हमें भी अच्छी एजुकेशन मिले। इवन कि एजुकेशन का निज़ाम तक, हेल्थ का निज़ाम तक जो है आज़ाद कश्मीर में बेहतर नहीं है।
हाँ जी, अ, मतलब आज़ाद कश्मीर में हेल्थ का क्या, कोई भी सेफ नहीं है, फीमेल सेफ नहीं है, वहाँ का एनवायरनमेंट बड़ा जो है ना अजीब सा है, बड़ा नैरो है, दैट्स इट.
हम कहते हैं कि जम्मू कश्मीर में ये सब कुछ है और आप कह रहे हैं ये सब आज़ाद कश्मीर में है।
बस मैं ये कह रहा हूँ जो मेरी असेसमेंट है, मैंने तो अपनी असेसमेंट की है ना, जिस पे मैंने जितना सोचा है, जितना देखा है, जम्मू कश्मीर में बहुत कुछ हो रहा होगा, लेकिन पाकिस्तान में ऐसा कुछ नहीं हो रहा।
अच्छा, क्या वजह नज़र आती है कि इंडिया जम्मू कश्मीर में इतनी डेवलपमेंट क्यों कर रहा है?
वो बेसिकली पाकिस्तान को दिखाना चाहता है कि मैं ये कर सकता हूँ जो तुम लोग नहीं कर सकते, तुम लोग अपनी कौम के लिए नहीं सोच सकते, मैं सोच सकता हूँ, ठीक है, दैट्स इट.
तो सर हम इसे देखकर कुछ सीखते क्यों नहीं?
सीखते इसलिए नहीं है, सीखने चाहते नहीं है, सीखते नहीं है, वो करना नहीं चाहते। एक काम आपने नहीं करना तो उसके लिए काफ़ी सारे लेम एक्सक्यूजेज है ना, ठीक है। अगर आपने एक काम करना है तो वो करना है, ठीक है, अगर नहीं करना चाहते तो उस पर बात करेंगे, लिंगर ऑन करेंगे, उस पर डिबेट होगी, दैट्स इट.
क्या लगता है कश्मीर का मसला किस तरह हल होगा? क्योंकि इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर होने के बीच सबसे बड़ा जो मसला है वो मसला कश्मीर है। कहते हैं जब तक मसला कश्मीर हल नहीं होगा इंडिया और पाकिस्तान के ताल्लुकात बेहतर नहीं हो सकते।
मसला कश्मीर हल करने वाली सिर्फ गवर्नमेंट है, अगर वो स्टैंड ले ले तो।
अग, और आपको पता है कि वो मसला कश्मीर ऐसे हल नहीं होगा क्योंकि बाहर के लोग उसमें फंड कर रहे हैं, फंडेड है वो सब कुछ, कि वो लिंगर ऑन करते रहें, आपने वो हल नहीं करना। जो मेन पॉइंट है ना, जो मोटिव है, वो यही है कि उस पर फंडिंग हो रही है।
अच्छा।
ठीक है, ये खाली इस तरह नहीं है कि मसला हल नहीं हो रहा, उस पर फंडिंग होती है कि वो मसला नहीं हल होना चाहिए।
ये था हमारा आज का प्रोग्राम। आपने जानी पाकिस्तानी अवाम की राय। उम्मीद है आपको आज का हमारा ये प्रोग्राम पसंद आया होगा। आप भी अपनी राय का इजहार कर सकते हैं नीचे दिए गए comment सेक्शन में। इसी के साथ मुझे इजाज़त दें, पर जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। अल्लाह हाफिज़।
देखिए, पाकिस्तान कश्मीर मसले पर इस तरह फंस चुका है ना कि उसकी हालत सांप और छछुंदर वाली हो गई है। ना निगलते बन रहा है ना उगलते बन रहा है। अगर निगलेंगे तब भी मारे जाएंगे, उगलेंगे तब भी मारे जाएंगे। और ये बात आखिर वाले भाई साहब ने बिल्कुल सही कही कि सब आते हैं कश्मीर कश्मीर कर कहते हैं, लेकिन करता कोई कुछ नहीं है, क्योंकि अगर करेगा तो भयंकर उसकी बेइज्जती होनी है, और बेइज्जती होगी तो आगे की पॉलिटिक्स नहीं कर पाएगा, आगे की सरकार नहीं बना पाएगा। तो ये पाकिस्तान के लोगों को समझना है कि जो कश्मीर के नाम पर उन्हें चूरन 75 ईयर्स से दिया जा रहा है, क्या वो चूरन अभी आगे आने वाले कई सालों तक खाते रहना है, या वो चूरन को फेंकना है और बोलना है कि जी बताओ हाँ या ना। सरकार से अपनी पूछिए, अपनी फौज से पूछिए कि 75 इयर्स में आप लोगों ने हमसे चंदे लिए, हमसे इतने बड़े बड़े रैलियां करवाई, नारे लगवाए, उनका नतीजा क्या हुआ? क्या हुआ? क्या एक इंच भी कश्मीर हमारा हो पाया है कि नहीं हो पाया है? और अब तो आसार जो हैं वो न पहले थे, न अभी हैं, न आगे होंगे। तो इस रियलिटी को जितनी जल्दी आप लोग समझ पाएंगे उतनी ही फायदेमंद चीज आपके लिए हो जाएगी। और जब तक ये कश्मीर नाम का चूरन आप खाते रहेंगे, आप हाथ में कशकोल लेकर भीख मांगते रहेंगे। कश्मीर के लिए आप लोगों ने अपने देश को कुर्बान कर दिया है। कुर्बान इन द सेंस कि मैं कुर्बान के बलि चढ़ा दी है। एक भाई साहब किसी का रिएक्शन सुना था, उन्होंने बोला कि जी हमने तो बांग्लादेश गवा दिया कश्मीरियों के लिए। अरे चलो भाई, कैसी बातें कर रहे हो, कहां बांग्लादेश को आप कश्मीर से जोड़ रहे हो? हाँ, एक है कि जो पाकिस्तानियों के पास जम्मू कश्मीर और बांग्लादेश था, उन दोनों में एक चीज बहुत कॉमन है, उनको उनके हक नहीं दिए जा रहे। क्या पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर के लोगों को, बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ने का हक नहीं है, अच्छे कॉलेज में जाने का हक नहीं है, अच्छी यूनिवर्सिटीज उन्हें नहीं चाहिए? क्यों 75 इयर्स में वहां पर सिर्फ और सिर्फ एक यूनिवर्सिटी है? क्यों वहां पर 75 इयर्स बाद भी सिर्फ साढ़े तीन घंटे बिजली मिलती है, जबकि बिजली आप उनके यहां पैदा कर रहे हो, वहां से बिजली लेकर अपने यहां बिजली लेते हो और उनको पैंतीस रुपए पर यूनिट बेचते हो? क्यों पिचहत्तर साल में क्यों आज कश्मीरियों को एक एक किलो आटे के लिए तरसना पड़ रहा है, पाकिस्तान की तरफ देखना पड़ता है? क्यों?
आज क्यों वहां पर अस्पताल नहीं है कि वो बेचारे रास्ते में जब तक वो पाकिस्तान लेकर जाते हैं बेचारा रास्ते में मरीज मर जाता है पाकिस्तानी ऑक्यूपाइड जम्मू कश्मीर का? क्यों? आप लोगों ने कश्मीरी जमीन का इस्तेमाल किया है, कश्मीरी लोगों का नहीं सोचा है आप लोगों ने। अगर कश्मीरियों का आपने सोचा होता तो यूएन के रेजोल्यूशंस के हिसाब से आप उसको फॉलो करते, और अगर वो भी नहीं करते तो कम से कम वहां पर बेहतर सड़कें, बेहतर बिजली, बेहतर पानी, बेहतर स्कूल, बेहतर कॉलेज, बेहतर अस्पताल देते, लेकिन वो भी तो नहीं दिया आपने। आप वहां से पानी लेंगे, आप वहां से बिजली बनाकर वापस लेंगे, आप वहां पर टूरिज्म से आने वाली कमाई पर कब्जा करके बैठ जाएंगे, लेकिन बदले में कश्मीरियों को कुछ मत दीजिए, आप कुछ मत दीजिए, ना उन्हें यूनिवर्सिटी दीजिए, ना कॉलेज दीजिए, ना स्कूल दीजिए, ना सड़कें दीजिए, ना रेलवे दीजिए, ना कुछ नहीं दीजिए, ना इंटरनेट दीजिए, ना बिजली दीजिए, ना पढ़ाई दीजिए। और उसके बाद आप कहेंगे जी जम्मू कश्मीर पर हम कब्जा करेंगे। आओ कर लो कब्जा भाई, पचहत्तर साल में क्यों नहीं कर लिया, अब अब करके कैसे कर लोगे? तो खाने को आटा नहीं है, रोटी नहीं मिल रही है और कश्मीर पर कब्जा कर रहे। तो अपने बच्चों की जिंदगी आप लोग तबाह कर रहे हो कश्मीर के नाम पर, अपने देश को तबाह कर लिया है, बर्बाद कर लिया है। तो अगर अपनी आंखें खोलना चाहते हो, भूल जाओ कश्मीर और अपने जो है आपके पास उस पर ध्यान दीजिए और अपने बच्चों को एक बेहतर भविष्य दीजिए। बाकी लड़ाई बड़ाई करके आप चार बार देख चुके हो ना, मुंह की खाइए। जो कहता है कि जी चारों लड़ाइयों में ये हुआ वो हुआ, बता दो कि चार लड़ाइयों का नतीजा क्या रहा, क्या आपने कश्मीर ले लिया, एक इंच कश्मीर का ले लिया, बता दीजिए। जल्दी मिलता हूं एक और नए वीडियो के साथ। नमस्कार, जय हिंद।